Hello friends, welcome back to my channel. आज मैं आपके साथ बहुत ही खूबसूरत पैटर्न शेयर करने जा रही हूँ। इस पैटर्न को आप ऑल प्रोजेक्ट में अप्लाई कर सकते हैं। Gents half sweater, full sweater, jacket, ladies sweater, cardigan, कोटी, लॉन्ग स्वेटर, हाफ स्वेटर, बच्चों के all project, girls sweater, cap आदि में बन के देखिए। बहुत ही खूबसूरत हमारा ये पैटर्न आया है। ये देखिए, ये हमारे पैटर्न का फ्रंट साइड है और ये देखिए हमारे पैटर्न का बैक साइड है। सबसे पहले हम अपने प्रोजेक्ट के हिसाब से फंदे डालेंगे, फिर कोई सा भी बॉर्डर पैटर्न बना के कंप्लीट करेंगे। बॉर्डर पैटर्न का लिंक मैं आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी। बॉर्डर पैटर्न कंप्लीट होने के बाद फ्रंट साइड से हमारा ये पैटर्न बनना स्टार्ट होता है। इस पैटर्न को बनाने के लिए हमने इलेवेंथ के मल्टीपल में फंदे डालने, प्लस हमने सिक्स फंदे एक्स्ट्रा डालने। दस नंबर की सिलाई में हमने इस पैटर्न को बना लेना है। दोस्तों, अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। न्यू वीडियोज़ के नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकन दबाना न भूलें। वीडियो आपको कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताएं और वीडियो को लाइक करना न भूलें। अब हम अपना पैटर्न बनाना स्टार्ट करते हैं। तो देखिए, बॉर्डर कंप्लीट होने के बाद फ्रंट साइड से पैटर्न की फर्स्ट रो, फर्स्ट रो में देखिए पहला फंदा उतार लेंगे। पहला फंदा उतारने के बाद देखिए फर्स्ट रो को हमने सीधा बुनते हुए कंप्लीट कर लेना है। ये देखिए, ये फ्रंट साइड से हमारी पैटर्न की फर्स्ट रो कंप्लीट हो गई। बैक साइड से देखिए सेकंड रो। अब सेकंड रो में देखिए पहला फंदा उतारेंगे और बैक साइड से हमने सेकंड रो को उल्टा बुनते हुए कंप्लीट कर लेना है।
ये देखिए, ये बैक साइड से हमारी पैटर्न की सेकंड रो कंप्लीट हो गई। अब देखिए फ्रंट साइड से पैटर्न की थर्ड रो। थर्ड रो में देखिए पहला फंदा उतार लेंगे, फिर धागा अपनी साइड करेंगे। अब नेक्स्ट देखिए, एक, दो, तीन, चार, चार फंदे उल्टे बुन लेने। चार फंदे उल्टे बुनने के बाद देखिए धागा पीछे करेंगे, एक फंदा सीधा। तो देखिए ये हमारे पांच फंदे हो गए। फिर धागा अपनी साइड, एक फंदा उल्टा, छह फंदे। फिर धागा पीछे करेंगे, एक फंदा सीधा, सात, धागा अपनी साइड, एक फंदा उल्टा, आठ, फिर धागा पीछे करेंगे, एक फंदा सीधा, नौ, फिर धागा अपनी साइड, एक फंदा उल्टा, दस, धागा पीछे करेंगे, एक फंदा सीधा, तो ग्यारह। तो देखिए पहला फंदा छोड़ के ये देखिए ये ग्यारह फंदों में हमारा पैटर्न आ गया। अब हमारे प्रोजेक्ट के हिसाब से थर्ड रो में हमारे जितने भी फंदे होंगे हमने इन्हीं ग्यारह फंदों का प्रोसेस बार बार रिपीट करते जाना है। चार फंदे उल्टे बुनेंगे, एक फंदा सीधा, एक फंदा उल्टा, फिर एक फंदा सीधा, एक फंदा उल्टा, एक फंदा सीधा, एक फंदा उल्टा, एक फंदा सीधा। इन्हीं ग्यारह फंदों का प्रोसेस हमने बार बार रिपीट करते जाना है। और लास्ट में देखिए धागा अपनी साइड करेंगे, चार फंदे उल्टे बुनेंगे, एक, दो, तीन, चार, धागा पीछे, लास्ट का फंदा सीधा। तो देखिए ये फ्रंट साइड से हमारी पैटर्न की थर्ड रो कंप्लीट हो गई। बैक साइड से देखिए फोर्थ रो, पहला फंदा उतारेंगे। अब देखिए नेक्स्ट, एक, दो, तीन, चार, चार फंदे उल्टे बुनेंगे। चार फंदे उल्टे बुनने के बाद देखिए नेक्स्ट फंदा हमने बिना बुने उतार लेने। देखिए फ्रंट साइड की तरफ से देखिए जो फंदा सीधा है इसे हम बैक साइड से बिना बुने उतार लेंगे। फिर नेक्स्ट फंदा उल्टा बुनेंगे। फिर देखिए फ्रंट साइड की तरफ से देखिए जो फंदा सीधा दिखाई दे रहा है इसको हम बिना बुने उतारेंगे। और देखिए जो फंदा फ्रंट साइड की तरफ से देखिए उल्टा दिखाई दे रहा है इसको हमने बैक साइड से बुन के उतारना है। ये देखिए फिर नेक्स्ट फंदा हम बिना बुने उतारेंगे और नेक्स्ट फंदा बुन के उतारेंगे। फिर देखिए नेक्स्ट फंदा बिना बुने उतारेंगे। फिर लास्ट में हमने चार फंदे उल्टे बुन लेने। अब देखिए बैक साइड से फोर्थ रो में देखिए इन्हीं ग्यारह फंदों का प्रोसेस हमने बार बार रिपीट करते जाना है। बैक साइड से फोर्थ रो में हमारे जितने भी फंदे होंगे हमने इन्हीं ग्यारह फंदों का प्रोसेस बार बार रिपीट करना है और लास्ट में हमारे चार फंदे उल्टे आएंगे। एक, दो, तीन, चार और लास्ट का फंदा भी उल्टा बुन लेंगे। तो देखिए बैक साइड से हमारी फोर्थ रो कंप्लीट हो गई। अब देखिए फ्रंट साइड से फिफ्थ रो। अब फिफ्थ रो में हमारा पैटर्न रिपीट होगा। फिफ्थ रो को हमने पैटर्न की फर्स्ट रो की तरह बुनते हुए कंप्लीट करना है। तो देखिए रिपीट रो, पहला फंदा उतारेंगे और फिफ्थ रो को हम फर्स्ट रो की तरह सीधा बुनते हुए कंप्लीट करेंगे। ये देखिए ये फ्रंट साइड से हमारे पैटर्न की फिफ्थ रो कंप्लीट हो गई। फिफ्थ रो में हमारा पैटर्न रिपीट हो रहा था। अब हमने इन्हीं चार सिलाइयों के पैटर्न को बार बार रिपीट करते जाना है और बन के देखिए हमारा पैटर्न कुछ इस तरह से आ जाएगा। ये देखिए बहुत ही सुंदर, बहुत ही आसान पैटर्न है। आप इसे ऑल प्रोजेक्ट में अप्लाई कर सकते हैं। दोस्तों अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया हो तो कृपया लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें और आप हमारे चैनल में नए हैं तो प्लीज़ subscribe करना ना भूलें। Thank you.